Shivitv.
Captain Yogendra Singh Yadav का जन्म 10 मई 1980 को उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले औरंगाबाद अहीर गांव में एक fauji परिवार में हुआ था। उनके पिता रामकरण सिंह यादव ने 1965 और 1971 के भारत पाकिस्तान युद्धों में भाग लेकर कुमाऊं रेजिमेंट में सेवा की थी। पिता से 1962 भारत चीन युद्ध और 1965 और 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध की kahaniya सुनकर बड़े हुए दोनों भाई भारतीय सेना में भर्ती हुए। इनके बड़े भाई जितेंद्र सिंह यादव भी सेना की आर्टिलरी शाखा में हैं। यादव 16 साल और 5 महीने की उम्र में ही भारतीय सेना में शामिल हो गए थे। इनके छोटे भाई एक बहुराष्ट्रीय कंपनी में कार्यरत हैं। जब कारगिल का युद्ध शुरू हुआ वर्ष 1999 में, तब योगेंद्र शादी करने के लिए अपने घर छुट्टी पर आए हुए थे। 5 मई को उनकी शादी थी और 20 मई को वापस जम्मू ट्रांजिट के अंदर पहुंचना था। तो पता चलता है कि उसकी बटालियन जो कि कश्मीर वैली के अंदर उग्रवादियों के ऊपर एक ऑपरेशन चला रही थी, वहां से उठा करके द्रास सेक्टर में भेज दिया गया है। 22 मई को वो अपनी यूनिट को ज्वाइन करते हैं और अपनी यूनिट के साथ 22 दिन तक पहाड़ी के ऊपर लड़ाई लड़ते हैं। 22 दिन में बहुत सारे जवानों को खोया और तब जाकर 12 जून 1999 को हिंदुस्तान ने पहली सफलता के रूप में क्लोनिंग पहाड़ी को प्राप्त किया। उस लड़ाई के दौरान योगेंद्र और उसके दो साथियों को एक टास्क मिला कि अपनी टीम को नीचे से ऊपर एम्यूनिशन और राशन पहुंचाना है और 22 दिन में वो 3 ही ऐसे सैनिक थे जो कंटिन्यू चलते थे। सुबह 5:30 बजे चलते थे और रात को 2:30 बजे पहुंचते और फिर 2 घंटे में वापस आते थे। इसी काम की बदौलत तीनों सैनिकों की एक नई पहचान बनी कि ये तीनों लड़के फिजिकली और मेंटली बहुत ही स्ट्रांग हैं, इनको कहीं दूसरी टुकड़ी के अंदर शामिल किया जाए। फिर जब युद्ध खत्म हुआ तो फिर दूसरे मिशन की तैयारी शुरू हुई। तो द्रास सेक्टर की सबसे ऊंची चोटी टाइगर हिल टॉप, उसको फतेह करने का मिशन दिया गया। बटालियन कमांडर कुशाल चंद ठाकुर को यह मिशन की कमान सौंपी गई। 2 जुलाई को टाइगर टॉप पर चढ़ना शुरू किया और जो सबसे पहले आगे थी घातक प्लाटून, उस पहाड़ी पर सिर्फ रात को चढ़ सकते थे, दिन में नहीं, क्योंकि दुश्मन दूर से देखकर बर्बाद कर सकता था। इसलिए रातों रात चढ़ाई शुरू की गई। 2 रातें और एक दिन की चढ़ाई चढ़ने के बाद तीसरी रात की वो सुबह का वक्त, तभी दुश्मन ने दोनों तरफ से हमला कर दिया।
उस वक्त बस केवल 7 जवान ही पहाड़ी के ऊपर पहुंच पाए थे और 7 जवानों में से एक थे yogendra yadav. सामने देखते हैं तो सामने दुश्मन के 2 बंकर साथी जवानों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू की और उसमें बैठे हुए पाकिस्तानी सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया। और टॉप वहां से 50-60 मीटर ही दूर था। टॉप पर बैठे हुए दुश्मनों ने देखा कि हिंदुस्तान की फौज यहां तक पहुंच गई है। फिर दुश्मनों ने अंधाधुंध फायरिंग, गोला बारूद से हमला कर दिया। फिर 7 जवानों ने सोचा कि मरना तो निश्चित है, क्यों ना ज्यादा से ज्यादा दुश्मनों को मारे। फिर सैनिकों ने कदम आगे बढ़ाकर उनके मोर्चे से उन पे ही फायरिंग शुरू कर दी। 5 घंटों तक सातों जवान उनसे लड़ते रहे। 5 घंटों के बाद फायरिंग रोक दी क्योंकि अम्यूनिशन बहुत ही कम बचा था। उन्होंने ये प्लानिंग बनाई कि फायरिंग हम तब खोलेंगे जब दुश्मन नज़दीक होंगे। फिर आधे घंटे बाद दुश्मनों को लगा कि भारतीय सैनिक की ओर से कुछ भी हरकत महसूस नहीं हुई, तो वो देखने के लिए जब आगे बढ़े तो दुश्मनों को yogendra yadav की लाइट मशीन गन दिख गई और उस पर उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग, गोला बारूद और जितने भी वेपन थे उनसे हमला कर दिया। जब तक सातों जवान संभाल पाते उतने में ही ग्रेनेड फेंक दिया, जिससे yogendra yadav जख्मी हो गए और खुद ही अपने पैर का फर्स्ट एड करने लगे। तब उतने में ही एक सैनिक के सर में आकर गोली लगती है और वो शहीद हो जाता है। दूसरा सैनिक उसे उठाता है तो उसे कंधे में गोली लगने से वो भी शहीद हो जाता है। फिर दुश्मन ने तीनों तरफ से आकर बाकी बचे साथियों को घेर लिया और गोली दागनी शुरू कर दी और एक ही पल में सब कुछ खत्म हो गया। दुश्मनों ने जब भारतीय सैनिकों को रीचेक किया तो उन्होंने गोली मारनी शुरू की तो पहले वाले को, फिर बगल वाले को, फिर योगेंद्र को 3 गोलियां मारी। धुआं निकल रहा था, दर्द हो रहा था, लेकिन योगेंद्र उस दर्द को चुपचाप सहते रहे। फिर जब दुश्मन गोली मारकर चले गए, उनको यकीन हो गया कि उनमें से कोई भी जिंदा नहीं है। फिर दुश्मन ने दोबारा से गोली मारनी शुरू कर दी, हथियार उठाने शुरू कर दिए। जब योगेंद्र की छाती पर राइफल करी तो उसे लगा कि अब नहीं बचूंगा। फिर दुश्मन ने गोली चला दी, लेकिन शर्ट की जेब में उनका पर्स था और पर्स में 5-5 के कुछ सिक्के रखे हुए थे, तो गोली 5 के सिक्कों से टकराई और उन्हें लगा कि मैं तो मर गया। तभी एक पाकिस्तानी सैनिक का पैर उनके पैर से टकराया तो उसे महसूस हुआ कि मैं अभी जिंदा हूं और तभी योगेंद्र ने ग्रेनेड निकाला और दुश्मन पर फेंक दिया। फिर एक हाथ से राइफल उठाकर फायरिंग शुरू कर दी और 3-4 जगह से योगेंद्र ने फायरिंग की। कुछ दुश्मनों को ढेर किया, कुछ को लगा कि पीछे से हिंदुस्तानी फौज आ गई है और उनमें खलबली मच गई। वे वहां से भाग खड़े हुए। योगेंद्र रेंगते रेंगते लुढ़कते लुढ़कते पहाड़ी के नीचे अपने साथियों के पास पहुंचे तो उन्होंने बताया कि हमारे तमाम साथी शहीद हो गए और अभी आपके ऊपर हमला होने वाला है।
इतना कहकर वे बेहोश हो गए और 3 दिन के बाद जब उन्हें होश आया तो देखा कि वे 92 बेस हॉस्पिटल श्रीनगर में हैं। तब तत्कालीन सेनाध्यक्ष जनरल वेद प्रकाश मलिक वहां पहुंचे और योगेंद्र सिंह को देश के सबसे बड़े सैन्य पुरस्कार के लिए जानकारी दी और बधाई दी। तभी पता चला कि उसी रात उनकी टुकड़ी ने दुश्मनों पर दोबारा से हमला किया और टाइगर हिल टॉप पर विजय प्राप्त की। लगभग 16 महीनों तक इलाज चलने के बाद वो ठीक हुए। फिर सेना में सेवाव्रत हुए। जान की बाजी लगाकर दुश्मन की 17 गोलियां झेलकर भी अदम्य साहस के परिचय देते हुए कारगिल युद्ध में सामरिक टाइगर हिल चोटी फतेह करने में अनुकरणीय भूमिका के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा परमवीर चक्र का सम्मान दिया गया। कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव परमवीर चक्र पाने वाले देश के सबसे युवा सैनिक हैं। कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव को टाइगर हिल का टाइगर कहा जाता है। देश सेवा के लिए वर्ष 2024 में इनको उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश के सर्वोच्च पुरस्कार यश भारती से सम्मानित किया गया।